जीवन में जो कुछ होता है it is an outcome of time, attention, energy. Time, attention, energy. इसे ध्यान से याद कर लेना। इस पूरी जिंदगी में तुम केवल तीन चीजों को ही खर्च करते हो, टाइम, अटेंशन, एनर्जी। एक, दो, तीन। इन तीनों के खर्च से ही उपलब्धियां प्राप्त होती हैं और इन तीनों के खर्च से ही जन्म होता है किसी एक इच्छा का। एक इच्छा में कितनी बड़ी शक्ति लगी हुई है इसकी तुम्हें कल्पना नहीं है। और वही शक्ति अगर किसी विधि के द्वारा, किसी एक विशेष प्रकार की प्रक्रिया के द्वारा किसी एक इच्छा पर और सघन कर दी जाए तो क्या होगा? हजारों इच्छाओं में बिखरा हुआ तुम्हारा भीतर का प्राण केंद्रीभूत होकर के इसी एक स्थान पर एकत्रित हो जाएगा। और जब किसी एक स्थान पर शक्तियां एकत्रित होती हैं तो क्या होता है? आप कल्पना करिए, जितने अंशों में यह सारा बिखरा प्रकाश है उसकी कल्पना में भीतर के सूर्य को मिला के देखिए। हां, जैसे इस बिखरे प्रकाश का कोई अस्तित्व नहीं, इस भीतर के सूर्य का अस्तित्व है, ठीक उसी तरह एक विशेष प्रक्रिया प्रणाली के अंतर्गत जब आप किसी एक इच्छा को, उसके भीतर के टाइम, अटेंशन, एनर्जी को घनीभूत कर देते हैं तो वो फिर एक बड़े सूर्य का आकार लेना शुरू कर देती है। देखना यह है कि आप कितने अंशों में भीतर उस सूर्य को जन्म दे पाए। यही इस कोचिंग मेंटरिंग कार्यक्रम का मूल मंतव्य है। जो लोग इसमें भाग लेने के लिए इच्छुक हैं, ये ऑनलाइन कोचिंग मेंटरिंग प्रोग्राम है जिसमें व्यक्तिगत आने की आवश्यकता उतनी नहीं होगी। जो लोग भी इसमें इच्छुक हैं वो नीचे दिए गए इस ईमेल पर केवल तीन बातें लिखें: इंटरेस्टेड, मोबाइल नंबर, नाम।